Akshay Kumar की जो नई मूवी आने वाली है laxmi bomb November 9 को, जिसका boycott चुन चुन के अच्छी तरह करना है, क्योंकि bollywood शायद इतना सोचता होगा कि ये तो इतना सारा पैट्रियाटिक मूवीज़ बनाते हैं, इसको बहुत लोग प्यार करते हैं, तो इसका तो मूवी boycott नहीं होगा। तो उसके, उसके हिसाब से अच्छी तरह एडवर्टाइजमेंट भी किया जा रहा है इंस्टाग्राम, इंस्टाग्राम के थ्रू, मेम के थ्रू, या कहीं ना कहीं ना तरीके से ऐसा कुछ इमेज क्रिएट किया जा रहा है जिससे देखने के बाद हमको ऐसा, अ, उत्साहित लगेगा कि मूवी देखने का। तो वैसा उस तरीके से एडवर्टाइजमेंट किया जा रहा है। कुछ भी हो, हमको इस मूवी को boycott करके bollywood के अंदर हर एक के अंदर इतना डर फैला देना है कि उनकी मूवीज तो Akshay Kumar की मूवी नहीं चली तो उनकी क्या घंटा मूवी चलेगी। जब तक हमको justice नहीं मिलता, जब तक, तक खूनी कौन है हमको नहीं मालूम पड़ता। और एक और बात ध्यान में रखो, हम हमेशा बचपन से लेके आज तक, मैं खुद मूवीज हम जो देखते आए हैं वो पर्दे के सामने वो बोल रहे हैं कि हम एक एक्टर हैं, हम एक्टिंग कर रहे हैं, हमको मर्दे पर्दे के पीछे वो क्या इंसान है हमको कुछ भी नहीं पता, क्योंकि हमने हमेशा ही उनको पर्दे पर देखा है। पर्दे पर वो अच्छा बुरा रोल जो भी जैसा भी करते हैं हमको अच्छा ही लगने लगता है कि बंदा अच्छा है। ये इमेज हमारे सर के अंदर है, पर वो रियल में क्या है वो किसी को भी नहीं पता, जो उनके आसपास है वो सिर्फ उन्हीं को ही पता है। रिमेंबर दे आर एक्टर और वो एक्टिंग कर रहे हैं। मैं अक्षय जी का बहुत बड़ा फैन हूँ, पर यहाँ पे जब वो हमारे साथ स्टैंड नहीं किए, जो उनका bollywood का एक बंदा, इतना अच्छा बंदा, इतना बढ़िया एक्टर, जब वो लॉस होता है उनके ऊपर कुछ भी नहीं बोलते, तो मेरा दिमाग जैसे पब्लिक का सनका, मेरा भी वैसे ही सनका। अभी उनका हार्डवर्क देख के मैं उनको, अ, मूवी देखने जाऊं ये तो मैं नहीं कर सकता, क्योंकि सभी लोग हार्ड, हार्डवर्क करते हैं, सभी लोग, यहाँ तक कि टेररिस्ट, टेररिस्ट भी हार्डवर्क करता है वो अपना काम करने के लिए। मैं यहाँ पे टेररिस्ट और Akshay Kumar को नहीं जोड़ रहा हूँ, बस मैं बता रहा हूँ कि हर हार्ड वर्कर अच्छा नहीं होता। वो हार्डवर्क किया है, Akshay Kumar जी हार्डवर्क किए हैं, मूवीज़ अच्छा हुआ है, ठीक है, पर्दे के पीछे क्या हमको कुछ नहीं पता। वो किसी एक पाकिस्तानी, पता नहीं एक बंदा याद नहीं मुझे आ रहा, उनके साथ भी वो दिखा गया है, और bollywood का लिंक अंडरवर्ल्ड के साथ है, हमको पता ही है। तो ये मूवी boycott करके उनके अंदर, bollywood के अंदर खतरनाक तरीके से हमको डर फैलाना है। शुक्रिया।